क्या आप जानते हैं कि रामानंद सागर के हिट सीरियल श्री कृष्णा में शकुनी मामा का किरदार निभाने वाले जे पी शर्मा आज क्या काम करते हैं और कहाँ हैं? उन्होंने बहुत गरीबी के दिन देखे। बचपन में ही पोलियो से ग्रस्त हो गए थे और सब चिढ़ाते थे। जिस तरह रामानंद सागर के टीवी सीरियल रामायण का हर कलाकार हमेशा के लिए अमर हो गया, उसी तरह के उनके हिट सीरियल श्री कृष्णा के सभी कलाकार हमेशा के लिए दर्शकों के दिलों में बस गए। श्री कृष्णा के किरदार में सर्वदमन डी बनर्जी से लेकर स्वप्निल जोशी तक को दर्शक आज भी याद करते हैं। इस सीरियल में महाभारत का भी एक हिस्सा दिखाया गया था, जिसमें शकुनी मामा का किरदार जे पी शर्मा ने निभाया था। क्या आप जानते हैं कि श्री कृष्णा सीरियल के शकुनी मामा अब कहाँ हैं और क्या करते हैं? जे पी शर्मा की कहानी इतनी दुख भरी है कि आप भी भावुक हो जाएंगे, पर उनका स्ट्रगल हौसला बढ़ाने वाला भी है। जे पी शर्मा बने थे शकुनी मामा, गूफी पेंटल को दी थी टक्कर। श्री कृष्णा में जे पी शर्मा ने शकुनी मामा के किरदार में जान डाल दी थी। उनकी तुलना बी आर चोपड़ा के सीरियल महाभारत के शकुनी मामा से होने लगी थी। जे पी शर्मा बचपन से ही बहुत गरीबी में पले बढ़े। वह पोलियो से ग्रस्त होने के कारण दिव्यांग थे और लोग उन्हें चिढ़ाते थे। जे पी शर्मा ने चैट विद सुरेंद्र वत्स को दिए एक इंटरव्यू में बताया था कि वह मुंबई में पले बढ़े। उनके पिता की एक दुकान थी, लेकिन काफी नुकसान होने बाद वो राजस्थान शिफ्ट हो गए। जे पी शर्मा और उनका परिवार मूल रूप से राजस्थान का था। पोलियो के कारण पंद्रह साल की उम्र तक नहीं चल पाए, परेशान करते लोग, जीना दुश्वार। जे पी शर्मा ने बताया था कि जब वह एक साल के थे तो उन्हें पोलियो हो गया था। वह पंद्रह साल की उम्र तक चल नहीं पाए। पांचवी क्लास तक तो जे पी शर्मा की उनकी बहन ने मदद की और वह लोगों से उनकी सुरक्षा करती थी। लेकिन जब छठी क्लास में गए तो जे पी शर्मा का स्कूल बहन के स्कूल से अलग हो गया। वह लड़कों के स्कूल में चले गए। वहां बाकी लड़के जे पी शर्मा को परेशान करते। कोई उन्हें धक्का मार देता तो कोई टिफिन छीन कर भाग जाता। जे पी शर्मा के मुताबिक उनका जीना दुश्वार हो गया था। जे पी शर्मा ने बताया था कि जब वह बहुत प्रताड़ित महसूस करते तो घर और स्कूल के बीच बने शमशान घाट पहुंच जाते। वहां वह योग और प्राणायाम करते। स्कूल में हाजिरी लगाने के बाद वह रोजाना शमशान घाट आ जाते और योग करते। जे पी शर्मा ने बताया कि घर में इतनी गरीबी थी कि वह शमशान घाट में छोटे बच्चों की कब्र पर रखी खाने की चीजें खाकर पेट भरते थे। जे पी शर्मा ने करीब चार साल तक योग किया और खुद को ठीक कर लिया। वह एकदम सीधे चलने लगे। जे पी शर्मा ने बाद में गांव में होने वाली रामलीला में काम करना शुरू कर दिया और यहीं से उनके अंदर एक्टिंग का कीड़ा जागा। जे पी शर्मा ने बताया था कि गांव वालों ने जब बी आर चोपड़ा की महाभारत में गूफी पेंटल को शकुनी मामा के रोल में देखा तो उनसे कहा कि तू भी तो ऐसे ही चलता है, तू भी तो शकुनी बन सकता है। तब जे पी शर्मा ने मुंबई आने का फैसला किया और तय कर लिया कि एक्टिंग में कुछ करना है।
अगर शकुनी मामा को रोल मिला तो जरूर करूंगा। जे पी शर्मा को रामानंद सागर के सीरियल श्री कृष्णा में शकुनी मामा को रोल एक्टर सुनील पांडे की बदौलत मिला था। सुनील पांडे शो में वासुदेव के रोल में थे। उन्होंने जे पी शर्मा से बड़ौदा जाने के लिए कहा। तब वहां श्री कृष्णा में महाभारत वाले हिस्से की शूटिंग हो रही थी। यहाँ वह नंद बाबा का किरदार निभा रहे एक्टर शहनवाज प्रधान से मिले। उन्होंने शकुनी मामा के किरदार में जे पी शर्मा का ऑडिशन करवाया। रामानंद सागर जे पी शर्मा का आत्मविश्वास देख हैरान थे और साइन कर लिया। आंखें सीरियल में बने थे कंगारू विलेन, अलिफ लैला में भी काम। जे पी शर्मा ने शकुनी मामा के अलावा टीवी सीरियल आंखें में कंगारू विलेन और अलिफ लैला में भी काम किया था। कुछ साल बाद जे पी शर्मा ने एक्टिंग छोड़ दी। जे पी शर्मा अब network marketing leader, direct selling coach और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। इसके अलावा वह digital education and skills council के साथ बतौर गवर्निंग काउंसिल भी जुड़े हुए हैं और कोच के रूप में काम कर रहे हैं।